महोदय यह भी फिचार किया गया है कि जो व्यक्ति समाज में काम करता है चाहे आविसकार का काम करे चाहे दूसरा कोई काम करे उसको उस काम में तब तक सफलता नहीं मिल सकती है जब तक की समाज का सहयोग या समाज ने जो परिस्त्रम किया है या कुछ अविसकार किया है उसका उपियोग उसको प्राप्त ना हो उसका उपियोग वह ना कर सके इसलिए जब भी कोई व्यक्ति किसी वस्तु का आविसकार करता है तो आविसकार करने में ना केवल उसका अपना परिश्रम रहता है लेकिन साथ ही साथ समाज ने जो काम किया होता है चाहे विज्ञान के छेत्र में या प्राद्वग की के छेत्र में या किसी अन्य छेत्र में उस सब से भी वह लाभान्वित होता है इसलिए जब हम किसी आविसकार के अधिकार की रच्छा करना चाहते हैं तो उसके साथ साथ यह भी विचार हमारे दिमाग में आता है जिस व्यक्ती ने समाज की सहायता से अविसकार किया है उस समाज को भी उसका फल अधिक से अधिक मिलना चाहिए माननीय मंत्री जी ने भी कहा है कि पेटेंट ला इस सिधान्त पर आधारित होना चाहिए मैं समझता हूँ कि पेटेंट ला के पीछे दो सिधान्त निश्चित है पहला सिधान्त तो यह है कि जो ब्यक्ती परिश्रम करके धन लगाकर अपना दिमाग लगाकर के किसी वस्तू का अविसकार करता है उसके तथा अपने परिवार के लोगों के अधिकारों की जहां रच्छा होनी चाहिए उसके साथ ही साथ जैसा मैंने अभी कहा है कोई व्यक्ती समाज में फ्यर्थ में काम नहीं करता है वरन पिछले समाज के लोगों ने जो जो काम किये होते हैं चाहे विज्ञान के छेतर में या प्रोद्यग की के छेतर में या किसी अन्य छेतर में और जिनके आधार पर वह कोई अविश्कार करता है उसको उसका प्रतिफल तो मिले लेकिन जो परिडाम हो उसका प्रतिफल समाज को भी मिलना चाहिए मंत्री महोदे ने कहा है कि जो यह सिद्धान्द है वह भी इस विद्हेयक के पीछे स्थापित किया गया है और इस बात का ध्यान रखा गया है कि जहां हम किसी व्यक्ती के आविश्कार के जो आधिकार हैं चाहे धन के उपारजन का आधिकार हो या प्रतिष्ठा प्राप्त करने का आधिकार हो उसे प्रतिष्ठा का और चाहे धन का दोनों का लाब व्यक्ती विसेश को भी मिले विराम प्रतिष्ठा प्रतिष्ठा का लाब विराम